आगे बात करेंगे उससे पहले बीपीएससी पीआरटी के संबंध में आप ये वीडियो जो है वो देख लीजिए।
25 सितंबर तक प्राइमरी का रिजल्ट जारी होगा। प्राइमरी में सिर्फ डीएलएड अभ्यर्थियों का रिजल्ट जारी किया जाएगा। ओएमआर की अंतिम रूप से जांच हो रही है। एक से पांच तक बीएड के रिजल्ट पर अभी रोक लगेगी।
आपने वीडियो जो है वो देख लिया होगा। उस वीडियो में यही बोला जा रहा है कि जो आपका बीपीएससी प्राइमरी टीचर का रिजल्ट है वो यहाँ पर 22 से 25 तारीख के बीच में जो है आपका जारी कर दिया जाएगा और उसमें सिर्फ आपका डीएलएड अभ्यर्थियों का जो है वो रिजल्ट यहाँ पर जारी किया जाएगा। ओएमआर शीट की जाँच जो है आपकी अंतिम रूप मतलब लास्ट स्टेज पे जो है आपके ओएमआर शीट का यहाँ पर जाँच है। और वहाँ पर यह भी बोला गया कि जो आपका बीपीएससी प्राइमरी टीचर है उसमें बीएड अभ्यर्थियों के रिजल्ट पर जो है वो आपका यहाँ पर रोक जो है वो आपका लगा रहेगा। इसका मतलब यह है कि जो आपका बीपीएससी प्राइमरी टीचर का रिजल्ट है उसमें बीएड अभ्यर्थियों को शामिल करके जो है यहाँ पर आपका रिजल्ट बनेगा और यहाँ पर जारी किया जाएगा सिर्फ डीएलएड अभ्यर्थियों का, बीएड अभ्यर्थियों का जो है आपके रिजल्ट पे जो है वो रोक लगा रहेगा। यहाँ पर एक बात यह भी है कि जैसे उसमें बोला गया कि ओएमआर शीट की जांच जो है वो आपकी अंतिम रूप से जो है वो चल रही है, जो कि आज जब हम वीडियो बना रहे हैं तो आप सभी लोग को पता है कि आज जो है क्वेश्चन पे चैलेंज करने का जो है वो लास्ट डेट है। तो यहाँ पर सबसे बड़ी बड़ी बात यहाँ पर ये भी यही है कि अभी आपका क्वेश्चन पे जो है वो चैलेंज यहाँ पर एक्सेप्ट किया जा रहा है, तो फिर आपका ओएमआर शीट चेक करके आपका रिजल्ट जो है वो कैसे जारी कर दिया जाएगा। नॉर्मल सी बात है, यदि आपका या तो ऐसा हो सकता है कि बीपीएससी कोई भी ऑप्शन को जो है वो चेंज ना करे, भले ही आपका एक जो आपका फॉर्मेलिटी होता है कि चैलेंज करने के प्रोसेस को लेकर, तो उनको इन लोग जो है वो एक्सेप्ट कर रहे हैं कि आप लोग चैलेंज कर दीजिए, बाकी हम किसी भी ऑप्शन मतलब किसी भी प्रश्न का जो है उसका ऑप्शन या फिर उसका आंसर जो है वो चेंज नहीं करेंगे। यही हो सकता है, क्योंकि यदि ऐसा नहीं होता तो जब आपका यहाँ पर चैलेंज किया जा रहा है तो उससे पहले आप लोग का ओएमआर शीट चेक करके रिजल्ट यहाँ पर कैसे दिया जा सकता है, क्योंकि आंसर की चैलेंज करने के बाद यदि आपका आंसर बदलता है तो आपके नंबर भी बदलेंगे और नंबर बदलेंगे तो इसका मतलब है कि आपका ओएमआर शीट फिर से जो है वो चेक करना होगा। और दूसरी बात यहाँ पर यह भी है कि जैसे यहाँ पर आपने देखा होगा, क्योंकि मैंने बहुत सारे जो डीएलएड के अभ्यर्थी हैं वो मतलब काफ़ी ज़्यादा खुश थे कि यहाँ पर बी डीएलएड का सिर्फ रिजल्ट जारी किया जा रहा है तो बीएड वाले यहाँ पर बाहर हो गए, बहुत अच्छा जो है बीपीएससी की तरफ से आपका निर्णय लिया गया है। लेकिन वो थोड़ा सा ये नहीं समझ पा रहे थे कि वहाँ पर बोला जा रहा है कि आपका डीएलएड का जारी होगा, सिर्फ डीएलएड का जारी होगा, और इसका मतलब ये नहीं है कि बीएड वालों को यहाँ पर प्राइमरी टीचर से जो है आपका बाहर कर दिया गया है। थोड़ा सा आपने कंप्लीट न्यूज़ जो है वो आपने यहाँ पर नहीं देखा था। अब यहाँ पर सबसे बड़ी मतलब सबसे बड़ी यहाँ पर विडंबना यह है कि इससे मतलब जो आपका बीपीएससी प्राइमरी टीचर का जो इतना हड़बड़ाहट में आप लोगों का रिजल्ट जारी किया जा रहा है, इसमें दोनों अभ्यर्थियों को जो है वो हानि है। यहाँ पर चाहे बीएड अभ्यर्थी हो या फिर जो है आप डीएलएड अभ्यर्थी हो। देखिए आप बीएड अभ्यर्थी होंगे तो भी आपको चाहिए कि हमें यहाँ पर कंप्लीट जो है फाइनल डिसीजन आने के बाद यहाँ पर रिजल्ट जारी किया जाए। बीच में इस तरीके से फंसाने का कोई मकसद ही नहीं है, क्योंकि आपका भले ही रिजल्ट बन जाएगा, जब तक आपको रिजल्ट दिखाया ही नहीं जाएगा तो उससे आपको क्या मिलेगा और आपको नौकरी नहीं मिलेगी। आप नौकरी करने के लिए ना आप प्राइमरी टीचर में अप्लाई किए थे या फिर आप लोग यहाँ पर पेपर दिए थे, ऐसा तो है नहीं कि आपका रिजल्ट बनकर सिर्फ रखा जाए, बस उसी तरीके से रखा जाए, आप भी उसी रिजल्ट को जो है वो ना देख पाएँ। और इसमें सबसे ज़्यादा जो आपका नुकसान है वो डीएलएड अभ्यर्थियों का, क्योंकि यहाँ पर बीपीएससी प्राइमरी टीचर में आपका पचास परसेंट से मतलब हम यहाँ पर सिर्फ पचास परसेंट ही हैं, लेकिन यहाँ पर पूरा चांस है कि पचास परसेंट से अधिक जो आपका सीट है वो यहाँ पर बीएड अभ्यर्थियों के खाते में जो है वो चला जाएगा, जो कि उसी तरीके से वो जो है वो आपका ठप रहेगा। बाकी जो आपका तीस चालीस परसेंट रिजल्ट है सभी कैटेगरी में, जो भी आपका रिजर्वेशन का कैटेगरी हो, सभी कैटेगरी में जो है।
वो यहाँ पर पचास परसेंट से सीट मतलब पचास परसेंट से अधिक सीट जो है वो यहाँ पर बीएड अभ्यर्थियों के जो है वो मतलब बीएड अभ्यर्थियों के पक्ष में जो है आपका चला जाएगा। और दूसरा बात ये भी है कि जो आपका कट ऑफ को लेकर, तो देखिए आपका कट ऑफ जो मतलब बहुत सारे टीचर बता रहे थे कि सुप्रीम कोर्ट का इस तरीके से डिसीजन आ गया तो बीएड वाले यहाँ पर प्राइमरी से बाहर हो जाएंगे। तो देखिए अब यहाँ पर क्या है कि आपने देख लिया कि यहाँ पर जो आपका रिजल्ट बन रहा है बीएड को साथ में शामिल करके बना है, तो इसका मतलब यह है कि आपका कट ऑफ जो है वो नीचे यहाँ पर नहीं जाने वाला है। जितना भी बताया जा रहा था कि आपका कट ऑफ उतना जाएगा इतना जाएगा, बीएड वाले बाहर हो गए तो डीएलएड वाले सिर्फ बैठ जाएंगे, जो रिजर्व कैटेगरी के फीमेल हो या फिर मेल हो तो उनका नौकरी मिल जाएगा। तो अब देखिए ये जो है आपके बहुत मुश्किल है, क्योंकि इसमें जो है आपके कट ऑफ नॉर्मल सी बात है, आप भी अपने सम्मान लगाएंगे तो आपका कट ऑफ जो है वो ज़्यादा ही जाएगा जब बीएड और डीएलएड को दोनों को शामिल करके यहाँ पर रिजल्ट आपका बनाया जा रहा है तब। और यहाँ पर दूसरी मतलब यहाँ पर यह भी बात है, तीसरी बात कि जो आपका पचास परसेंट से अधिक आपका सीट बचेगा तो इसको गवर्नमेंट हो या फिर बिहार शिक्षा विभाग हो या फिर बीपीएससी हो, खास करके बीपीएससी बोलेंगे क्योंकि वहीं यहाँ पर हर एक चीज़ एग्जाम कंडक्ट करा रहे हैं, तो उनके ही तरफ से जो है आपका ऑफिशियल नोटिस जारी किया जा रहा है। तो देखिए ये जो आपका पचास परसेंट से अधिक जो बीएड अभ्यर्थियों का सीट जो है आपका मतलब इस तरीके से बचाया जा रहा है और बाद में यहाँ पर बीएड अभ्यर्थी प्राइमरी शिक्षक से बाहर होते हैं, क्योंकि अभी तो बिहार सरकार की तरफ से डिसाइड या फिर बिहार सरकार की तरफ से स्पेशल नोटिस वगैरह जारी करके नहीं बोला गया कि बीपीएससी प्राइमरी टीचर से बीएड वाले यहाँ पर बाहर होंगे। तो अब देखिए यदि मान लीजिए भविष्य में आपका ये सीट बचता है तो उनके तरफ से ये भी डिसाइड नहीं किया गया है कि ये जो आपका पद जो है वो आपका रिक्त बचेगा उसको ये अगली भर्ती में शामिल करेंगे या फिर जो आपका सेकेंड स्टेज रिजल्ट का होगा। मतलब जैसे यहाँ पर बीएड वाले बाद में बाहर हो जाते हैं तो जो बीएड वालों का सीट बचता है जो भी पचास परसेंट साठ परसेंट, तो फिर उस पर डीएलएड वालों का जो है वो आपका सेकेंड मेरिट लिस्ट निकाल कर क्या डीएलएड वालों को भर्ती करेंगे, हमें तो नहीं लगता है, लेकिन इस तरीके का प्रावधान जो है उन लोग को करना चाहिए ताकि सीट जो है यहाँ पर मैक्सिमम बचे और जो डीएलएड अभ्यर्थी हैं उनका यहाँ पर जो है आपका सिलेक्शन हो। तो देखिए इस तरीके से हड़बड़ाहट में कुछ भी नहीं है। बाकी अभी तक देखिए ये तो आपका न्यूज़ सुबह से ही चला है, लेकिन अभी तक आपका बीपीएससी की तरफ से किसी भी तरीके का ऑफिशियल जो है आपका नोटिस वगैरह नहीं आया है। लेकिन यहाँ पर एक बात यह भी है कि जो आपका न्यूज़ है हमें नहीं लगता कि उतना मतलब गलत हो गया फिर उस तरीके का, क्योंकि मैक्सिमम लोग या जो भी मतलब उस तरीके के न्यूज़ रिपोर्टर या फिर उन मतलब ऐसे अभ्यर्थी हैं उनके तरफ से इस इसको लेकर जो है आपका बोला जा रहा है कि इस तरीके का जो है आपका न्यूज़ है। तो हो सकता है कि बीपीएससी की तरफ से आज, क्योंकि बीपीएससी आपने देखा होगा कि ग्यारह बजे बारह बजे रात को जो है ऑफिशियल नोटिस वगैरह जो है वो जारी करती है, तो हो सकता है कि देर रात आपको इसके संबंध में जो है यहाँ पर नोटिस जो है वो आपको देखने को मिले। बाकी देखिए मेरा मतलब मेरा मानेंगे नॉर्मल सी बात है, आप भी चाहे बीएड अभ्यर्थी होंगे डीएलएड अभ्यर्थी होंगे, यहाँ पर बिहार सरकार की तरफ से और बीपीएससी की तरफ से बिल्कुल यहाँ पर जो है आपका गलत किया जा रहा है। एक तो पहला क्लियर कट नहीं किया जा रहा है कि बीएड शामिल होंगे या फिर बाहर, क्योंकि दोनों का यहाँ पर घाटा है। बीएड का इस तरीके से रिजल्ट रोका जाता है तो भी यहाँ पर घाटा है, और बीएड को शामिल करके रिजल्ट बना जाता है तो भी यहाँ पर डीएलएड वालों का घाटा है। तो हो सकता है कि कुछ आपको अपडेट जो है वो देखने को मिले। बाकी जैसे आपका अपडेट वगैरह होता है वो हम यहाँ पर शेयर कर देंगे। कमेंट बॉक्स में टेलीग्राम का लिंक रहेगा, आप वहाँ से जुड़ जाएगा। और अभी तक इस प्लेटफॉर्म को सब्सक्राइब नहीं किए होंगे तो राइट टू एजुकेशन सोनभद्र को आप सब्सक्राइब जो है कर लीजिएगा। जो कोई भी अपडेट होगा, इन्फॉर्मेशन होगा, वो हम यहाँ पर शेयर कर देंगे। मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, bye bye, take care, always, thank you for listening, God bless you, thank you.